Hi everyone, Poonam here, welcome to Rasoibiharki. आज मैं बना रही हूँ चाइनीज़ का की इंग्रेडिएंट। जी हाँ, आपने सही सुना, आज मैं बनाने जा रही हूँ मार्केट में मिलने वाली chilli sauce जिसमें भरकर होती है presetvatives. तो क्यों ना हम इसे घर पर ही बनाएं बिना presetvatives और सस्ते में। तो चलते हैं सीधा रसोई में। chilli sauce बनाने के लिए मैं यहाँ ली हूँ 200 ग्राम हरी वाली मिर्च। देखिए बिल्कुल हरी हरी और एकदम ताज़ी है और ये बिल्कुल तीखी वाली मिर्च है। तो इसे मैंने इसकी डंडी तोड़कर और इसे अच्छे से वॉश कर हल्का सा इसे फैला दी थी पंखे में ताकि इसका एक्स्ट्रा वाटर सारा ये सूख जाए। फिर इस तरह से इसे चॉप कर लेंगे, बहुत बारीक नहीं करना, बस रफली ही चॉप कर लेंगे। और फिर इसे डालेंगे एक कुकर में। कुकर में सारे मिर्च को इसी तरह से हम डाल देंगे। फिर डालेंगे एक बड़ा साइज़ का आलू जिसे कि छीलकर धो लिया मैंने। फिर छः से सात कली लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा। और फिर लेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे भी रफली मैंने चॉप कर लिया है। फिर वन टीस्पून नमक और एक कप पानी। ये मेज़रमेंट बिल्कुल परफेक्ट है, आप बिल्कुल इसी मेज़रमेंट से बनाइएगा। और फिर लगाएंगे दो से तीन whistle medium to low flame पर। और फिर देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इतना वैसे लगाएंगे कि ये सारी मिक्सचर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे जब हमने आलू को दबाया बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो चुका है। फिर लेंगे एक मिक्सर जार, उसमें सारे मिक्सचर को डाल देंगे और बनाएंगे बिल्कुल एक फ़ाइन सा पेस्ट। और यहाँ पे देखिए हमारा फ़ाइन सा पेस्ट बन गया, एकदम फ़ाइन है। इसे आप चाहे तो ना भी छान सकते, लेकिन मैं यहाँ पे छानूंगी क्योंकि मैं बना रही हूँ यहाँ पे मार्केट स्टाइल chilli sauce और मैं नहीं चाहती कि थोड़ा सा भी कुछ भी रेशा रह जाए। तो मैं यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से छान लूँगी और आपको बाद में पता भी चलेगा कि इसमें कितना सारा रेशा था। तो मैं इसे बिल्कुल अच्छे से छान लूँगी। और यहाँ पे ली हूँ हाफ कप विनेगर। ये वाइट विनेगर है जिसे कि नॉर्मली यूज़ करते हैं खट्टे चाइनीज़ आइटम के लिए। और इस तरह से जार में डाल के जो भी उसमें बचा हुआ था मिक्सचर इस तरह से मैं धोकर फिर से उसे भी छान लूँगी। और देख सकते हैं आप कितना वेस्ट पार्ट बचा है, इसमें कितने सारे रेशे थे। तो ऐसे ये लगता नहीं मुंह में, लेकिन फिर भी जब यहाँ हम मार्केट स्टाइल बना रहे हैं तो बिल्कुल उसी तरह से बनाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आया, बिल्कुल मार्केट के जैसा। और जैसे जैसे ये पकेगा तो और भी अच्छा कलर आएगा। फिर लेंगे एक कढ़ाई और उसमें हम सारा मिक्सचर डाल देंगे। फिर डालेंगे थ्री टेबल स्पून शुगर वन टीस्पून नमक, हमने एक टीस्पून पहले भी नमक डाला था, आप इस बात का ख्याल रखना। तो हमारा टोटल टू टीस्पून नमक और थ्री टीस्पून टेबल स्पून सॉरी चीनी हो गया। मीडियम फ्लेम पर इसी तरह से चलाते हुए मैं करीबन 10 मिनट पकाऊँगी और बस मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखना है, बहुत तेज़ हाई नहीं करना है फ्लेम को। और इसी तरह चलाते जाएँगे। और ये देखिएगा, इसे ढक ढक के हम बनाएँगे, नहीं तो बहुत तेज़ इसमें से छींटे निकलते हैं। और जैसे जैसे ये पकते जाता, गाढ़ा होते जाता और फिर इसका छींटा भी कमते जाता है। देखिए जैसे जैसे ये पक गया, यहाँ पे करीबन 10 मिनट हो चुका है और ये बिल्कुल लगभग रेडी हो गया है और इसके छींटे भी आने बंद हो गए। तो इसे चेक करने के लिए मैं एक प्लेट में ली हूँ sauce को और जब इस तरह से आप पलटिएगा तो ये sauce प्लेट में फैलेगा नहीं। इसका मतलब sauce बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। और यहाँ पर देखिए फाइनल रिज़ल्ट हमारा sauce का कलर, टेक्सचर और टेस्ट बिल्कुल मार्केट के जैसा sauce बनकर रेडी हुआ है। और इसे स्टोर करने के लिए मैंने sauce के ही बॉटल को बिल्कुल अच्छे तरीके से धोकर ड्राई कर ली हूँ। बिल्कुल हाइजीन है ये, नहीं तो फिर sauce ख़राब भी हो सकता है। और एक फ़नेल के हेल्प से मैं इसमें डाल, डालूँगी। और देखिए थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इस तरह से फ़नेल में डाल के हल्का हल्का टैप करते जाइएगा तो ये ईज़िली बॉटल में स्टोर हो जाता है। तो लीजिए हमारा मार्केट स्टाइल chilli sauce बनकर रेडी है, वो भी बिना presetvatives और एकदम सस्ते में। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए recipe के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।